Hello guys welcome back to my channel. So आज हम लोग जा रहे हैं Guwahati और गाड़ी में बैठने के बाद हम लोग चले गए एयरपोर्ट की तरफ और बाहर अंधेरा ही था क्योंकि हम लोग सुबह जल्दी ही निकल गए थे। फिर आप लोग देख सकते हैं कि एयरपोर्ट कितना अच्छा दिख रहा था लाइट वाइट के। फिर हम लोग एयरपोर्ट भी पहुंच गए। एयरपोर्ट पहुंचने के बाद हम लोग थोड़ा बहुत वीडियोस बनाया। वीडियोस बनाने के बाद हम लोग को पता चला कि हम लोग लेट हो गए। फिर एक ही दिन के लिए गए थे तो ट्रॉली वॉली कुछ नहीं था। फिर टिकट्स लिया। टिकट्स लेने के बाद हम लोग ने सिक्योरिटी चेक इन किया। सिक्योरिटी चेक इन करने के बाद मैं बैठी अपनी प्लेस में। फिर आप लोग देख सकते हैं कि एयरपोर्ट थोड़ा सा छोटा था लेकिन सही है, ठीक है। फिर हम लोग को मिला ब्रेकफास्ट में कॉम्प्लीमेंट्री पराठा और फिर छः साढ़े छः सुबह के टाइम में हम लोग पहुंच गए थे Guwahati. तब तक हम लोग ने प्लान किया चलो कामाख्या मंदिर का दर्शन भी किया जाए। फिर बाहर देखिए कितना हरा भरा अच्छा वेदर भी अच्छा और प्लेस भी अच्छा लगा मेरे को। फिर हम लोग आ गए गेट कामाख्या मंदिर का जो मेन गेट है और आप लोग को जाना पड़ेगा थोड़ा सा ऊपर है, पहाड़ों में है मंदिर। तो मंदिर भी स्टार्ट हो चुका था। थोड़ा बहुत हम लोग ने बाहर के तरफ से शॉपिंग भी किया और आप लोग देख सकते हैं बहुत भक्त लोग आए थे मंदिर के लिए। तो हम लोग ने गाड़ी साइड लगा के हम लोग भी चल पड़े अंदर। फिर अंदर आने के बाद हम लोग को पता चला कि फ़ोन अलाउड नहीं है, तो हम लोग ने सिर्फ इधर एंट्री गेट तक ही किया क्योंकि आप दर्शन करने आ रहे हो तो क्यों ना अच्छे से दर्शन कर लेते। फिर तो हम लोग ने कुछ वीडियोस नहीं बनाया। फिर आप लोग प्लान कर रहे हैं कामाख्या मंदिर विज़िट करने के लिए तो आप लोग आराम से पाँच छः घंटा हाथ में लेके आ जाइए क्योंकि पाँच छः घंटा मिनिमम आप लोग आपको लग जाएगा पूजा करने के लिए। फिर हम लोग चल पड़े मतलब कामाख्या मंदिर की तरफ। ये जो सीढ़ी है उसके ऊपर के पीछे है कामाख्या मंदिर, तो हम लोग भी चले गए थे और थोड़ा बहुत मंदिर का सामान भी ले लिया। फिर पूजा पाठ करने के बाद हम लोग चले गए रेस्टोरेंट जो कि है एक खासी नागा आसामीस ऑथेंटिक रेस्टोरेंट। फिर मेरा हस्बैंड मेरे को लेके गया था क्योंकि मेरे को आसामीस नहीं आता है, मेरे को सिर्फ समझ में आता है, मेरे को बोलना नहीं आता है। फिर मेरा हस्बैंड ही लेके गया था। लेकिन जब हम पहुँचे तो लंच टाइम का टाइम था, मतलब ट्वेल्व थर्टी टू वन का टाइम होगा, तो बहुत ही ज़्यादा भीड़ था और सीट भी नहीं था, हार्डली छोटा छोटा सीट था। तो आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा तरीके से ये लोग ने रेस्टोरेंट बनाया, मतलब घर जैसा फील हो रहा था। तो मैं मतलब देख रही थी कि कैसा है क्या है और हमारा हम वेट भी कर रहे थे अपना प्लेस खाली होने के लिए। फिर वेट करते करते वेट आ, मतलब आ, हम लोग को सीट भी मिल गया और मेरा हस्बैंड ऑर्डर कर रहा था नागा थाली। तो मेरे को तो याद नहीं है कि क्या होता है क्योंकि ये मेरा फर्स्ट टाइम था। तो मैं वेट कर रही थी और वेट करने के बाद मेरा डेज़र्ट भी पहले ही आ गया था। तो मैंने ट्राई किया वो डेज़र्ट पाइनएप्पल का कुछ तो था, इतना टेस्टी था ना कि दिन भर का मेरा थकान मतलब ऐसे ही मतलब भी मैं इतना खुश थी। और फिर मेरा लंच आ गया, वो था ऑथेंटिक नागा स्टाइल का खाना और मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया था। तो फ़र्स्ट टाइम में ही मैं तो मतलब फ़ैन हो गई थी, मतलब इतना अच्छा मसाला भी कम। और ये है पोर्क पोर्क और आलू की सब्ज़ी, ये है स्टीम कैबेज और प्लेन राइस इतना टेस्टी था ना कि मैं बता नहीं सकती। फिर थोड़ा सा रेस्टोरेंट खाली हुआ, फिर उसके बाद मैंने थोड़ा बहुत वीडियो लिया ताकि आप लोगों को भी पता चल जाए कि एग्जैक्टली रेस्टोरेंट कैसा दिखता है। तो हम लोग बाहर निकले और रेस्टोरेंट है डेविड कैफ़े एंड रेस्टोरेंट के ठीक अपोजिट में। तो हम लोग फिर से गाड़ी में चढ़ गए। बहुत बहुत ही गर्मी था बाहर। फिर एयरपोर्ट आने के बाद थोड़ा बहुत कॉफ़ी पिया, नायका में थोड़ा शॉपिंग किया। फिर शॉपिंग करने के बाद टाइम हो गया था फ़्लाइट का, तो हम लोग फ़्लाइट की तरफ गए और बैक टू कोलकाता आ गए। तो thank you for watching. If you like my video do like and subscribe guys.